जीडी में अगर नौकरी पाना है तो दो चीज आपके पास होना चाहिए, एक लगन पढ़ाई करने का, दूसरा आपका दोस्तों लगन क्या चीज का, फिजिकल की तैयारी करने का। ये दो चीज का अगर आपके पास लगन हो तो एसएससी में नौकरी निकल जाएगी। इसका मेडिकल वगैरह उतना कुछ हार्ड होता नहीं है, बस अगर थोड़ा सा आप डेडिकेशन आप तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और जब भी पढ़ने का मन ना करे तो अपनी परिस्थिति को एक बार देखना, तैयारी कल रिजल्ट देगी, आज की तैयारी कल सिलेक्शन दिलाएगी, आज की तैयारी कल तुम्हारे बदन पे वर्दी चढ़ाएगी। ये कभी भी अपने आप को किसी से कम मत आंकना मेरे दोस्त, क्योंकि जो तुम कर सकते हो किसी का बाप नहीं कर सकता, मैं लिख के देता हूं। हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ स्पेशलिटी होती है और आपके अंदर भी है। बस सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम, राम राम। SSC gd 2024 करने वाली भर्ती का एग्जाम फरवरी 20 तारीख से स्टार्ट है और आप सभी ने एग्जाम की तैयारी भी कर ली होगी। आज मैं आप सभी के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आया हुआ हूं। आप सबको पता है एसएससी जीडी में normalisation होता है और normalisation में 15 से 20 नंबर तक बढ़ जाते हैं। तो कैसे आपको normalisation का फायदा उठाना है, कैसे आपके 15 से 20 नंबर तक बढ़ जाएंगे, normalisation कैसे होता है एसएससी जीडी में, इसके बारे में ए टू जेड सारी जानकारी इस वीडियो में आपको देने वाला हूं। देखिए दोस्तों, नेगेटिव मार्किंग को लेकर भी जो आपके मन में डाउट है वो भी डाउट इस वीडियो में क्लियर हो जाएगा। तो फिक्र ही क्या है बात, जब Sourav Mishra inform YouTube channel है आपके साथ, आपका भाई है ना, टेंशन की कोई भी जरूरत नहीं है। बात करें एसएससी जीडी में normalisation की, तो normalisation होने से पहले आपकी एक पासिंग एवरेज मार्क होता है जो कि एसएससी जीडी में आपका होना चाहिए, तो ही आपको पास माना जाएगा, नहीं तो आपको दोस्तों फेल डिक्लेयर कर दिया जाएगा। तो अब पासिंग एवरेज मार्क क्या होता है एसएससी जीडी में, तो देखिए पासिंग एवरेज मार्क की बात करें तो जनरल कैटेगरी का पासिंग एवरेज मार्क होता है तीस परसेंट। तीस परसेंट मतलब अस्सी क्वेश्चन अगर तीस परसेंट निकालोगे तो चौबीस क्वेश्चन अगर आप सही करोगे तो आपको पास माना जाएगा, मतलब अड़तालीस मार्क्स आपके पास होना चाहिए। ओबीसी कैटेगरी की बात करें तो बीस क्वेश्चन आप सही करोगे मतलब चालीस मार्क आपका होगा तो आपको पास माना जाएगा। एससी एसटी की बात करें तो आपका दोस्तों सोलह क्वेश्चन अटेंड होना चाहिए, मतलब आपका बत्तीस नंबर आपका होगा तो आपको पास माना जाएगा। इतना नंबर आप रखोगे, इसके बाद आपके normalisation की प्रक्रिया स्टार्ट होती है। इसके कम नंबर रखने वालों का भी normalisation होता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं है। तो अब दोस्तों इतना नंबर आपने रखा है, अब आपका normalisation का प्रक्रिया स्टार्ट होता है। normalisation दो तरीके से होता है, पहला एक शिफ्ट वाइज होता है और एक दोस्तों आपके एग्जाम के ऊपर होता है। अब एग्जाम और शिफ्ट का क्या डिफरेंस है मैं आपको इस वीडियो में क्लियर करता हूँ। देखिए एसएससी जीडी में टोटल जो एग्जाम होता है उसमें कितना क्वेश्चन आता है, अस्सी क्वेश्चन आता है। अब अस्सी में से आपके जो इजी क्वेश्चन होते हैं वो कितने होते हैं, तो सोच लीजिए इजी क्वेश्चन आपके तीस होते हैं, अब दोस्तों मॉडरेट क्वेश्चन पच्चीस होते हैं और हार्ड क्वेश्चन पच्चीस होते हैं। तो दोस्तों इजी क्वेश्चन आपने अटेंड किया और दोस्तों आपने मॉडरेट क्वेश्चन अटेंड किया, लेकिन आपने हार्ड क्वेश्चन अटेंड नहीं किया है, हार्ड क्वेश्चन आपने छोड़ दिया है, तो आपका जो normalisation होगा ना उसमें आपका नंबर बहुत ही कम बढ़ेगा, एक नंबर या दोस्तों जीरो पॉइंट फिफ्टी नंबर बढ़ने वाला है normalisation में, इससे ज्यादा आपके नंबर नहीं बढ़ेंगे क्योंकि अगर आपने हार्ड क्वेश्चन छोड़ दिया है तो।
लेकिन आपने दोस्तों एसएससी के एग्जाम में इजी क्वेश्चन, मॉडरेट क्वेश्चन और हार्ड क्वेश्चन, ये दोस्तों तीनों को अटेंड किया हुआ है और दोस्तों हार्ड क्वेश्चन कुछ ज्यादा ही आपने अटेंड किया है, तो normalisation में आपके नंबर बढ़ेंगे। कितना नंबर बढ़ जाएगा? तो वो दोस्तों आपके 15 से लेके 20 नंबर तक बढ़ जाएंगे। ये होता है हार्ड क्वेश्चन अटेंड करने का फायदा। जो हार्ड क्वेश्चन अटेंड करता है उसका normalisation में बहुत ही अच्छा खासा नंबर बढ़ता है। लेकिन अगर आपने इजी और मॉडरेट क्वेश्चन अटेंड किया, हार्ड क्वेश्चन आपने टोटली अटेंड नहीं किया है, जो कि बहुत सारे बच्चे करते हैं, तो उसमें क्या होता है, normalisation में नंबर कम हो जाता है, वो एक नंबर या जीरो पॉइंट फिफ्टी नंबर ही बढ़ता है। ये है पहला तरीका normalisation का। तो ये चीज आप याद रखें, जब भी आप एसएससी का एग्जाम देने जाओ तो हार्ड क्वेश्चन अगर आप ज्यादा अटेंड कर रहे हो अन्य बच्चों की अपेक्षा, तो भैया आपका अच्छा खासा normalisation बढ़ने वाला है, इसमें आपको कोई भी रोकने वाला नहीं है। अब दोस्तों normalisation का दूसरा तरीका जो एसएससी अपनाती है वो क्या है, तो वो आपके शिफ्ट वाइज normalisation किया जाता है। अब शिफ्ट वाइज normalisation कैसे होता है, भाई लीजिए इस शिफ्ट में टोटल 100 क्वेश्चन का एग्जाम पेपर हो रहा है, 100 में से दोस्तों पहले शिफ्ट में बच्चों ने कितना क्वेश्चन अटेंड किया है, मात्र 40% क्वेश्चन अटेंड किया है बच्चों ने पहला शिफ्ट में। दूसरे शिफ्ट में 80% क्वेश्चन अटेंड किया है बच्चों ने, ठीक है। तीसरे शिफ्ट में आपका 70% क्वेश्चन अटेंड किया है बच्चों ने, और जो आपका चौथा शिफ्ट है वहां पे भी 65% बच्चों ने क्वेश्चन अटेंड किया है। तो सबसे हार्ड शिफ्ट कौन सा माना जाएगा, पहला शिफ्ट, जिसमें 40% क्वेश्चन बच्चों ने अटेंड किया हुआ है। तो आपका फर्स्ट शिफ्ट का जितना भी दोस्तों बच्चों ने एग्जाम दिया है, सभी बच्चों का 15 से लेके दस, दस पंद्रह नंबर आराम से बढ़ने वाला है। जितने भी दोस्तों शिफ्ट वाइज आपका पेपर कराया जाएगा, मतलब पहला शिफ्ट का सारे बच्चों का 15 से लेकर 10 नंबर तक बढ़ जाएगा। तो ये शिफ्ट बहुत ही हार्ड है, इसमें मात्र 40% क्वेश्चन अटेंड ही बच्चों ने किया है। दूसरा शिफ्ट भैया बहुत ईजी था, 80% क्वेश्चन बच्चों ने अटेंड किया है, तो यहाँ पे उतना normalisation नहीं होगा। इसमें दोस्तों थोड़ा मोड़ा normalisation होने वाला है, 70% क्वेश्चन अटेंड किया था और इसमें भी थोड़ा मोड़ा normalisation होगा। ये सबसे ज्यादा normalisation पहले शिफ्ट वाले बच्चों का होने वाला है, क्योंकि उसमें बच्चों ने क्वेश्चन बहुत ज्यादा कम अटेंड किया था, मतलब एसएससी मानेगा कि ये शिफ्ट बहुत ज्यादा हार्ड था। तो ये दो तो होता है दूसरा तरीका normalisation का। ये दो तरीके से ही normalisation होता है और इस दो तरीके में ही बच्चों का नंबर बढ़ता है। तो मेरे दोस्त, अगर आप एसएससी का एग्जाम देने जा रहे हो तो अगर आपको दोस्तों जो हार्ड क्वेश्चन लगता है कि हार्ड क्वेश्चन है, उसको अगर आप अटेंड कर जाते हो, वो क्वेश्चन आपका सही हो जाता है, तो फिर भैया एक नंबर की जगह, ठीक है, एक नंबर आपको मिल रहा है तो उसमें दो नंबर मिलेगा, दो नंबर वाला होगा तो आपको चार नंबर मिलेगा। तो इस टाइप के normalisation होते हैं। इसलिए हार्ड क्वेश्चन एसएससी, और देखिए हार्ड क्वेश्चन से ज्यादा डालता भी नहीं, बहुत ही कम डालता है, 20 नंबर कभी डाल देता है, कभी 20 आपका 25 क्वेश्चन डालता है, तो 20-25 क्वेश्चन ही हार्ड होते हैं, बाद बाकी और सारे क्वेश्चन इजी या मॉडरेट होते हैं। और इजी क्वेश्चन एसएससी बहुत ही ज्यादा डालता है। अब किसी की शिफ्ट में हार्ड क्वेश्चन भी गिर जाते हैं। अब दोस्तों बच्चों का दूसरा सबसे बड़ा डाउट, वो लोग बहुत ज्यादा मुझसे पूछ रहे थे कि अगर हम लोग जैसे math, GK, GS, reasoning, Hindi, English, इन चारों सब्जेक्ट में से एक सब्जेक्ट में एक भी नंबर नहीं रखते हैं, हम टोटल क्वेश्चन अटेंड नहीं करते, क्या हमें फेल किया जाएगा? कि, क्योंकि हमने तीन सब्जेक्ट में अच्छा नंबर रखा है, चाहे मैथ हो गया, जीके, जीएस और रीजनिंग, इन तीनों में अच्छा नंबर रखा है, हिंदी इंग्लिश में हमने क्वेश्चन अटेंड नहीं किया है, तो क्या हमें फेल कर दिया जाएगा? तो मैंने नहीं दोस्त, ऐसा नहीं होता है। अगर आप तीनों में भी अच्छा नंबर रखते हो तो आपका मेरिट बनेगा, आपको बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए, मेडिकल के लिए, सभी के लिए। ऐसा कुछ भी नहीं कि एक में अगर आप क्वेश्चन अटेंड नहीं करते हो तो फिर आपको हटा दिया जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, ये बिल्कुल गलत बात है। आप तीनों को भी अटेंड करोगे, एक आप छोड़ भी दोगे तो फिर भी आपको बुलाया जाएगा। बस आपके पास पासिंग एवरेज नंबर होना चाहिए और जितना कट ऑफ गया उससे ज्यादा नंबर आपके पास होना चाहिए तो आपको बुलाया जाएगा। इसके लिए परेशान नहीं होना है। बट मेरा सलाह है कि चारों सब्जेक्ट को अटेंड करना, भले आपका नंबर आए नहीं है, एक दो क्वेश्चन अनाबादी भी मार के चले आना, मतलब तुक्का मारने से कहते हैं, अनसर मार के भी चले आना, लेकिन अटेंड करना चारों का चारों। अटेंड करने से अच्छा होता है, इंप्रेशन अच्छा गिरता है। और बात बाकी ये चीज होता है। अब बात करते हैं नेगेटिव मार्किंग को लेके, जिसके मन में आपके मन में बहुत ज्यादा डाउट है नेगेटिव मार्किंग को लेके। अभी तक एसएससी के द्वारा जितना भी मैंने आरटीआई लगाया हुआ है, ठीक है, मैंने आरटीआई एसएससी को दो तीन बार लगाया हुआ है और एसएससी ने हर बार आरटीआई के रिप्लाई में यही कहा है कि आप दोस्तों नोटिफिकेशन में जो भी दिया उसको चेक कर लो, जो भी नोटिफिकेशन में है वही दोस्तों आपका नेगेटिव मार्किंग रहेगा। मतलब 0.25 का आपका नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है। मतलब तुक्का मारने की आपकी बार फुल आजादी है मेरे भाई, तुक्का आप मारो <laughs> क्योंकि 0.25 का नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है। अभी तक एसएससी ने कोई भी कॉरिजेंडम जारी नहीं किया है और ये नहीं बताया कि आपका एसएससी में 0.50 का नेगेटिव मार्किंग रहेगा। अभी तक एसएससी यही बता रही है कि 0.25 का ही नेगेटिव मार्किंग रहने वाला है। तो इसका मतलब आपका जो नेगेटिव मार्किंग होगा 0.25 का ही रहेगा। तो खुश हो जाओ मेरे जवानों, अब तो भैया नेगेटिव मार्किंग भी कम हो गए, तुक्का मारने की आजादी है। और बहुत सारे बच्चे बोले कि हम लोग ज्यादा अगर गलत क्वेश्चन अटेंड कर दो क्या हमारे normalisation में नंबर नहीं बढ़ेगा? देखिए क्वेश्चन अटेंड करने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, आप कितना भी क्वेश्चन अटेंड करो उसका normalisation से कोई भी नाता नहीं है। आप कितना भी क्वेश्चन अटेंड करो उससे normalisation का कोई नाता नहीं। normalisation का नाता बस इससे ही कितना क्वेश्चन आपने जो हार्ड है उसको सही किया है, कितना दोस्तों आपने मॉडरेट क्वेश्चन सही किया है और कितना इजी क्वेश्चन आपने सही किया है, तो इसके ऊपर डिपेंड करता है। अगर आपने बहुत ज्यादा तुक्का ही मार दिया है लेकिन आपने हार्ड क्वेश्चन भैया बीस तो सही कर दिया पच्चीस में से, तो आपका normalisation में बीस पच्चीस नंबर तो आराम से बढ़ना है, किसी का बाप नंबर नहीं रोक सकता बढ़ने से। लेकिन अगर दोस्तों आपने तुक्का नहीं मारा है, आपने खाली मॉडरेट और इजी क्वेश्चन अटेंड किया है, तो आपका normalisation में नंबर नहीं बढ़ेगा। तो, तो तुक्का मारने से ज्यादा क्वेश्चन अटेंड करने से इसका कोई भी नाता नहीं है normalisation का, ये बात आप याद रखना। और ये मैं अपने एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, एसएसजीडी के लिए बहुत ही अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, बहुत दिन से मैं इसके ऊपर वीडियोस बना रहा हूँ, तो इसके ऊपर मेरा अच्छा खासा एक्सपीरियंस है, मेरा एक्सपीरियंस बोल रहा है आपको, तो ये आपके रहने वाले हैं। तो भैया मैंने एसएसजीडी का आपका सारा डाउट क्लियर कर दिया है। अब बात बाकी मैं आपको इतना बताना चाहता हूँ कि एग्जाम के ज्यादा टाइम बचा ही नहीं है, ले दे के मात्र आपके पास जो टाइम बचा हुआ है वो कितना टाइम बचा हुआ है, तो ले दे के मात्र आपके पास अब टाइम सात दिन का बचा हुआ है। तो भाई मैं बता दूं सात से लेकर आठ दिन के अंदर आपको अप्रोक्स आठ घंटे तक पढ़ाई करनी है। आपको दोस्तों रिवीजन करना है, जितना भी आपने आज तक पढ़ा है उसको आप एक बार रिवाइज करो, फिर से नए तरीके से पढ़ने की कोई जरूरत नहीं है, उसको रिवीजन करो।
आप दोस्तों सॉल्व पेपर मारो, प्रैक्टिस सेट मारो, और अगर आप प्रीवियस ईयर के सॉल्व पेपर मार रहे हो तो बहुत ही अच्छी बात है। ज्यादातर प्रीवियस ईयर के ऊपर ही फोकस करो, क्योंकि एसएससी जीडी में मैंने देखा है 90% क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। एसएससी 95% क्वेश्चन रिपीटेड डालता है। नया क्वेश्चन हमेशा कहां से पैदा करेगा? मैथ के, रीजनिंग के, हिंदी के सारे क्वेश्चन रिपीटेड क्वेश्चन होते हैं। तो ज्यादातर आप प्रीवियस ईयर फोकस करो, आपका बहुत ही अच्छा स्कोर होगा। आपके भाई को पूरी पूरी विश्वास है और आपकी बार होप नहीं हारना है, normalisation में आपका भी नंबर बढ़ेगा। बस भैया दो तरीके याद रखना, जो हार्ड क्वेश्चन को अटेंड करने की ज्यादा कोशिश करना, और मेरे दोस्त एक शिफ्ट वाइज तो होता है, शिफ्ट वाइज पे आपका कोई भी रोल नहीं है, लेकिन हार्ड क्वेश्चन इजी क्वेश्चन में आपका रोल है। तो अगर आप हार्ड क्वेश्चन ज्यादा सही करते हो तो normalisation में अच्छा खासा नंबर बढ़ जाएगा। तो ये चीज आप याद रखना। और बात बाकी मेहनत करनी है, जब आप मेहनत करने को उतरते हो तो सिलेक्शन अपने आप होता है। देखिए जीडी में अगर नौकरी पाना है तो दो चीज आपके पास होना चाहिए, एक लगन पढ़ाई करने का, दूसरा आपका दोस्तों लगन क्या चीज का, फिजिकल की तैयारी करने का। ये दो चीज का अगर आपके पास लगन हो तो एसएससी में नौकरी निकल जाएगी। इसका मेडिकल वगैरह उतना कुछ हार्ड होता नहीं है, बस अगर थोड़ा सा आप डेडिकेशन आप तैयारी करोगे तो आपका सिलेक्शन हो जाएगा। और जब भी पढ़ने का मन ना करे तो अपनी परिस्थिति को एक बार देखना। मेरे को लगता है 99.5% जो भी एसएससी जीडी की तैयारी कर रहा है वो एक मिडिल क्लास फैमिली से ही बिलोंग करता हो। इसके पापा कहीं कुल्ली, कबाड़ी, चपरासी, धोबी, नाई, इन सब का काम करते होंगे। तो एक बार अपने पापा को देखना और इमेजिन करना कि अगर मैं आज नहीं एसएससी की तैयारी करूंगा, अगर मैं फ्यूचर में कुछ भी नहीं कर पाई, क्योंकि आपको पता है सीजीओ सीपीओ का कटऑफ बहुत हाई जाता है और एसएससी में क्या है स्टेट वाइज वैकेंसी आती है, स्टेट वाइज कटऑफ जाता है तो कटऑफ बहुत ज्यादा कम होता है। सोचो इसमें अगर आपका नौकरी नहीं हुआ तो आपका फ्यूचर यही होने वाला है, धोबी, नाई, गटर साफ करने वाला। और आप, आप जब आप अपना फ्यूचर नहीं सही कर पाओगे तो अपने पापा मम्मी को एक अच्छा लाइफ कहाँ से दे पाओगे? नहीं दे पाओगे। तो अपने पापा मम्मी के लिए, अपने लिए, अपने सपनों के लिए, अपने सपनों की उस उड़ान के लिए आज मेहनत करनी पड़ेगी। आज आठ घंटा पढ़ना पड़ेगा। आज की तैयारी कल रिजल्ट देगी, आज की तैयारी कल सिलेक्शन दिलाएगी, आज की तैयारी कल तुम्हारे बदन पे वर्दी चढ़ाएगी, आज की तैयारी तुम्हारी सोसाइटी में सर ऊंचा करके घूमने में मदद करेगी। लेकिन आज अगर आप तैयारी नहीं करोगे, आज आप सोचोगे कि नहीं हमसे तो नहीं हो पाएगा, अब सात आठ दिन में हम क्या ही कर लेंगे, प्रैक्टिस में नंबर कम आ रहा है, प्रीवियस ईयर सॉल्व पर मार रहे हैं, नंबर कम आ रहा है, हम डीमोटिवेट हो जाएंगे, हमें प्रैक्टिस नहीं करना है, हमें चुपचाप बैठ के खाली पढ़ाई करनी है बस। देखिए पढ़ने से कुछ नहीं होता। प्रीवियस ईयर का प्रैक्टिस ईयर सॉल्व मारने से क्या होता है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पढ़ने का नॉलेज होता है। जब नॉलेज होता है, मैंने कहा ना 95% क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। अगर रिपीटेड क्वेश्चन भी गिर गया ना तो आपको बोले अरे ये क्वेश्चन तो मैंने पढ़ा हुआ, इसी टाइप का क्वेश्चन आया, फटाफट आप आंसर कर जाओगे। तो वो चीज देखना है। और कभी भी अपने आप को ये नहीं मैं फील करना है कि मैं किसी से कम हूं। याद रखना कोई भी किसी से कम नहीं होता है मेरे दोस्त, भगवान ने हर किसी को एक स्पेशल चीज दी हुई है। कभी भी अपने आप को किसी से कम मत आंकना मेरे दोस्त, क्योंकि जो तुम कर सकते हो किसी का बाप नहीं कर सकता, मैं लिख के देता हूं। हर इंसान के अंदर कुछ ना कुछ स्पेशलिटी होती है और आपके अंदर भी है, बस उस स्पेशलिटी को पहचानने की जरूरत है और मेहनत की जरूरत है। जब आदमी मेहनत करता है ना मेरे दोस्त, तो मैं क्या बोलूं, दशरथ मांझी जैसा एक आदिवासी, छोटा सा पतला दुबला, उसके शरीर में जान है, उसने पचपन किलोमीटर का पहाड़ काट लिया यार, जब उसके मन में डेडिकेशन आया, जिद आया तो, तो उसी जिद को पैदा करनी है, ऐसी पढ़ाई करनी है, ऐसी पढ़ाई करनी है कि एसएसजीडी को आपकी बार रोड़ के रख देना है। सात दिन के अंदर रिजल्ट निकाल के दिखाना है, रिवीजन करनी है, प्रैक्टिस सेट मारना है, सॉल्व मारना है, नंबर कम आए बेसी आए उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। पर डे पांच छह प्रैक्टिस सेट सॉल्व मारते रहो, मारते रहो, क्या गलती हुई है देखो और सुधार करो और भाई लगे रहो, क्योंकि कुछ किए बिना कभी जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। तो कोशिश करते रहना है, मेहनत करनी है और जिस दिन आपका रिजल्ट बोलेगा लोगों को सुनना पड़ेगा। आज मुंह से बोलोगे तो सिर्फ चार लोग सुनेंगे कि नहीं तुम ये करोगे वो करोगे, लेकिन कल अगर तुम्हारा रिजल्ट बोलेगा तो लोगों को सुनना पड़ेगा। आज जो तुम्हें मुंह पे गाली दे रहा है ना, कल वो सैल्यूट करके जाएगा, मैं लिख के दे रहा हूं, लेकिन उसके लिए तुम्हें रिजल्ट लाना पड़ेगा और उसके लिए पढ़ाई करनी पड़ेगी। तो लग जाओ पढ़ाई में, कुछ सोचने की जरूरत नहीं है। और एक चीज लास्ट में इतना ही बोलना चाहूंगा, education is the most powerful weapon which can use the change of world. तो याद रखना, पढ़ाई बहुत बड़ा हथियार है जो कि वर्ल्ड को चेंज कर सकता है। तो बस लगे रहो मेहनत के साथ, डेडिकेशन के साथ। बाद बाकी आपके भाई आपके सपोर्ट में पूरा पूरी खड़ा है। कुछ भी डाउट हो कमेंट सेक्शन खुला हुआ है, कमेंट कर सकते हो। और मुझे चाहो तो आप टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हो, टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कमेंट में पिन कर दूंगा। मिलते हैं आपको दूसरी वीडियो में ऐसी इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ। बोलो भारत माता की जय, वंदे मातरम, जय हिंद।